यूपी के देवरिया जिले में दो परिवारों के बीच हुए दिल दहला देने वाले हत्याकांड ने लोगों को डरा कर रख दिया है। ऐसे में सवाल सबके जहन में उठ रहा है कि उस दिन हुआ क्या था, कैसे दो परिवारों के घर कुछ ही मिनटों में मातम छा गया, आखिर इस खूनी जंग की शुरुआत कैसे हुई। आज अपने इस खास वीडियो में हम आपके इन्हीं सवालों का जवाब लेकर आए हैं। खास बात यह है कि इस बारे में दोनों ही परिवारों की बेटियों ने अपने अपने पक्ष रखे हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रियांशी और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कत्लेआम के उन 20 मिनटों में क्या हुआ था। इससे पहले कि किसने क्या कहा, दोनों पक्षों की बातें आपके सामने रखी जाए, उससे पहले आपको पूरी घटना के बारे में एक बार फिर से विस्तार से बता देते हैं। दरअसल जमीनी विवाद में प्रेमचंद्र यादव की पहले हत्या कर दी गई। इस हत्या का बदला लेने के लिए प्रेमचंद्र के पक्ष के लोगों ने सत्यप्रकाश दुबे के घर हमला कर दिया और दुबे समेत परिवार के 5 लोगों को मौत के घाट उतार दिया। ये सब महज 20 से 25 मिनट में हुआ। अब दोनों परिवारों में कोहराम मचा हुआ है। एक तरफ प्रेम यादव की 3 बेटियां और पत्नी है, तो दूसरी तरफ सत्यप्रकाश की बेटी और बेटा है। दोनों ही पक्षों के अपने अपने तर्क हैं, दोनों ही इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं। प्रेमचंद्र की बेटी अलका का कहना है कि पापा के पास सोमवार की सुबह कॉल आया था। पापा घर से बाइक लेकर सत्यप्रकाश दुबे के घर की तरफ गए। वहां उन लोगों ने पापा की हत्या कर दी। अगर सत्यप्रकाश का बेटा चाहता है कि सबको फांसी हो तो मैं भी चाहती हूं कि पापा के हत्यारे को फांसी हो। प्रेमचंद्र की बेटी ने आगे कहा, उनकी पहले से ही प्लानिंग थी। पापा खेत पर बाइक खड़ा किए थे, वो लोग बाइक लेकर अपने घर चले गए। जब पापा बाइक लेने गए तो उन लोगों ने उन्हें जान से मार दिया। अगर सत्यप्रकाश के घर वालों को इंसाफ चाहिए तो हमको भी इंसाफ चाहिए। जैसे वो चाहते हैं कि हमारी फैमिली को फांसी हो, वैसे मैं भी चाहती हूँ कि अपने उनको फांसी हो। प्रेमचंद्र की एक बेटी अर्चना ने कहा, पापा जब कभी कहीं जाते थे तो उनके साथ 2-3 लोग होते थे, लेकिन घटना वाले दिन वह फोन आने पर अकेले ही चले गए। जहां पहुंचते ही उन्हें मार दिया गया। इतना कहकर अर्चना रोने लगती हैं। वहीं प्रेमचंद्र की पत्नी शीला ने कहा, घटना वाले दिन सुबह उनको फोन आया था, चाय देने गई तो बोले लौट कर आता हूँ, बाइक स्टार्ट की और निकल गए। कुछ देर बाद खबर आई कि उनको मार दिया गया है। ससुर मौके पर गए थे। हमें नहीं पता कि बाकी लोग कब उनके यानी सत्यप्रकाश के घर पहुंचे। हमारी 3 लड़कियां हैं, कहाँ लेकर जाएं, आप पता कर लीजिए। मेरे आदमी झगड़ा लड़ाई नहीं करते थे। जमीन का विवाद काफी दिन से था। मृतक प्रेमचंद्र की पत्नी के अनुसार आरोपी उनके पति को मारने के बाद गड्ढे में दफन करना चाहते थे, लेकिन इतने में उनके ससुर मौके पर पहुंच गए। उन्होंने कहा कि जमीनी विवाद के चलते सत्यप्रकाश की पत्नी उनकी पति को मरवाना चाहती थी। शोभिता का कहना है कि 2014 में मेरे चाचा को अगवा करके प्रेमचंद्र यादव ने जमीन अपने नाम लिखवा ली।
तभी से उसने परिवार को खत्म करने का प्लान बना रखा था। उसमें वो सफल भी रहे। इसमें रुद्रपुर के तहसीलदार, एसडीएम और एसओ की लापरवाही रही, क्योंकि हम उन्हें जब भी शिकायत करते थे वो एक्शन नहीं लेते थे। शोभिता ने बताया कि जमीन विवाद मामले में 4 अक्टूबर को प्रेम यादव के पक्ष के लोगों की कोर्ट में पेशी थी, लेकिन उससे पहले परिवार को खत्म कर दिया गया। शोभिता ने कहा, शासन प्रशासन ने इस देश के संविधान को नौटंकी बनाकर रख दिया है। मेरी मांग है कि इन माफियों के चंगुल से हमारी पैतृक संपत्ति को मुक्त कराया जाए। जैसा हमारी फैमिली को खत्म किया गया है, वैसे ही माफिया के गैंग को फांसी दी जाए या एनकाउंटर कर दिया जाए, बुलडोजर भी चलाया जाए। घटना वाले दिन देवेश पूजा पाठ करने दूसरे जिला गया था, इसीलिए इसकी जान बच गई। देवेश ने रोते हुए कहा, उस दिन मेरे भाई का जन्मदिन था, उसने गिफ्ट मांगा था, मैंने कहा लौट कर आऊंगा तो दूंगा। वापस आया तो पूरे परिवार की लाश मिले। मुझे नहीं पता था ये लोग अचानक इस प्रकार का कांड कर देंगे। मेरा तो पूरा का पूरा परिवार समाप्त हो गया। मैं चाहता हूं कि दोषियों को फांसी की सजा दी जाए। फिलहाल सत्यप्रकाश दुबे की बड़ी बेटी शोभिता की तहरीर पर 27 नामजद और 50 अज्ञात लोगों के खिलाफ थाना रुद्रपुर थाने में विभिन्न धाराओं के अंतर्गत केस दर्ज किया गया है। इसमें से 16 लोगों को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि दूसरे पक्ष यानी प्रेमचंद्र यादव के घर वालों ने भी सत्यप्रकाश दुबे पक्ष के 5 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। ऐसे में इस पूरी घटना पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं और देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज।